Hello my dear students, today I am going to teach you the poem Wind. आज मैं आपको wind पोएम पढ़ाने वाली हूँ। This is the second poem of your syllabus and it is written by Subramaniam Bharati. इसे सुब्रमण्यम भारती ने लिखा है तमिल लैंग्वेज में and it is translated by A K Ramanujan. A K Ramanujan ने इसे जो है इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। सो लेट अस सी कि पोइट जो है wind को इस पोएम में क्या कहना चाहता है और हमें क्या बताना चाहता है। In the first stanza, first stanza में जो है पोइट क्या कहता है wind से, wind कम सॉफ्टली। पोइट जो है wind को कहता है कि अरे हवा तुम जरा सॉफ्टली चलो। सॉफ्टली यानी कि ज्यादा तेज मत चलो, आराम से चलो। Don't break the shutters of the windows. Poet कहता है wind को कि तुम जो है विंडोज के शटर्स को ब्रेक मत करो, ब्रेक यानी कि तोड़ो मत। डोंट स्कैटर, स्कैटर मीन्स होता है थ्रो इन वेरियस डायरेक्शन और हम हिंदी में कह सकते हैं बिखेरना। तो पोइट जो है हवा को कहता है डोंट स्कैटर द पेपर्स, कि तुम पेपर्स को बिखराओ मत, यानी कि तेज चल के तुम पेपर को मत बिखराओ। Don't throw down the books on the shelf, और शेल्फ पे रखी हुई बुक्स को थ्रो डाउन यानी कि नीचे मत फेंको। आपने देखा होगा स्टूडेंट्स, कई बार जो है जब हवा बहुत तेज चलती है तो हमारी जो है कई चीजों का नुकसान भी हो जाता है और विंडोज भी जो है अपने आप ही खुल खुल जाती हैं और जो है बंद हो जाती हैं, रखे हुए पेपर्स जो है बिखर जाते हैं और कई चीजें जो है नीचे गिर जाती हैं। तो यहाँ पर पोइट कहता है हवा से कि तुम जो है थोड़ा आराम से चलो, विंडोज के शटर को मत तोड़ो, पेपर्स को मत बिखराओ और जो है शेल्फ पे रखी हुई बुक्स को नीचे मत गिराओ। फिर उसके बाद जो है पोइट कहता है wind से, देयर, कि वहां देखो, लुक व्हाट यू डिड, कि देखो तुमने वहां क्या कर दिया है। You threw them all down, कि तुमने, यू जो है वो wind के लिए यूज कर रहा है पोइट, कि तुमने जो है थ्रू यानी कि गिरा दिया है, फेंक दिया है, दैम, दैम यहाँ पर जो है बुक्स के लिए यूज हो रहा है, पेपर्स के लिए यूज हो रहा है कि तुमने जो है बुक्स और पेपर्स को गिरा दिया है, ऑल डाउन यानी कि तुमने सबको नीचे गिरा दिया है। आगे जो है पोइट कहता है wind से, you tore the pages of the books. Tore जो है वो सेकेंड फॉर्म है टीयर की और टीयर मीन्स होता है फाड़ना। तो पोइट जो है wind से कहता है कि देखो तुमने जो है बुक्स के पेजेस को फाड़ दिया है। यू ब्रॉट रेन अगेन, और तुम्हारे जो है तेज चलने की वजह से रेन जो है वो अगेन यानी कि फिर से जो है आ गई है, तुम जो है बारिश को फिर से ले आई हो। तो इस तरह से पोइट जो है डायरेक्ट wind से जो है बात कर रहा है और उसे जो है कुछ करने से जो है रोक रहा है, यानी कि तेज चलने से रोक रहा है, तेज चलकर नुकसान करने से रोक रहा है।
You are very clever. आगे जो है पोइट wind को कहता है कि तुम बड़ी ही क्लेवर हो। At poking fun at weaklings. Poking fun means होता है मेकिंग फन, यानी कि मजाक उड़ाना, और वीकलिंग्स मीन्स जो चीजें वीक हैं, जो लोग जो हैं वीक हैं, उनके लिए यूज किया गया है। तो पोइट कहता है wind को कि तुम जो है बहुत ही चालाक हो, चतुर हो, और तुम जो है जो वीक लोग हैं और जो वीक चीजें हैं, जैसे कोई वीक घर है जो कि जो है इतना मजबूत नहीं बना हुआ है, या कोई वस्तु जो है जो बहुत ही वीक है, कमजोर है, तुम जो है तेज चल के उन सबको गिरा देती हो और उनका मजाक उड़ाती हो। Frail, frail means here weak. Crumbling, crumbling means breaking. तो पोइट कहता है कि फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेज, की हाउसेज, कैसे हाउसेज जो वीक हैं, बहुत ही कमजोर हैं, यानी कि मजबूती से नहीं बने हुए हैं। क्रम्बलिंग है, क्रम्बलिंग यानी कि बस ढहने ही वाले हैं, ढहना मीन्स होता है टूटकर बिखर जाना। तो ऐसे वाले हाउसेज जो कि बहुत जो है कमजोर हैं, मजबूती से नहीं बने हुए हैं और बस जो है क्रम्बल ही होने वाले हैं, यानी कि ढहने ही वाले हैं। तो ऐसे जो है वीक हाउसेज का, ऐसे कमजोर बने हुए घरों का, क्रम्बलिंग डोर्स, और ऐसे ही जो है चरमराते हुए दरवाजों का, यानी कि जो बस टूटने ही वाले हैं। क्रम्बलिंग राफ्टर्स, राफ्टर्स क्या होते हैं देखिए, स्लोपिंग बीम्स। स्लोपिंग बीम्स क्या होते हैं, आपने देखा होगा कि आजकल तो जो है लेंटर वाले घर जो है बनने लगे हैं, छत जो है लेंटर से बनती है, लेकिन पहले जो घर होते थे वो कड़ियों से बनते थे। तो छत को जो है सहारा देने के लिए, सपोर्ट देने के लिए जो बीम्स लगाई जाती हैं, जिन्हें हम कड़ियां कहते हैं देसी लैंग्वेज में, तो वही बीम्स के लिए राफ्टर्स वर्ड यूज हुआ है। तो पोइट जो है कहता है कि तुम जो है कमजोर राफ्टर्स, क्रम्बलिंग वुड की जो लकड़ियां जो हैं कमजोर हैं, क्रम्बलिंग बॉडीज। अब बॉडीज जो है यहाँ पर ह्यूमन बींग्स के लिए, कोई भी एनिमल्स के लिए, बर्ड्स के लिए यूज हुआ है जो कि बहुत वीक है। क्रम्बलिंग लाइव्स, लाइव्स वर्ड फिर से जो है लोगों के लिए और जो है लिविंग बींग्स के लिए यूज हुआ है कि जो लोग जो है बहुत वीक है, जिनकी बॉडी जो है बहुत वीक है। क्रम्बलिंग हार्ट्स, क्रम्बलिंग हार्ट्स का मतलब यहाँ पर है कि ऐसे लोग जिनके दिल जो है बहुत कमजोर हैं, जो डेयरिंग नहीं है, करेजियस नहीं है। तो जितनी भी जो है कमजोर चीजें हैं, ठीक है, crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, crumbling wood, crumbling bodies, crumbling lives और क्रम्बलिंग हार्ट्स, तुम जो है उन सब का क्या करती हो, मजाक उड़ाती हो। You poke fun at them, यानी कि तुम उन सब का मजाक उड़ाती हो। तो इस तरह से पोइट जो है वो wind से जो है बात कर रहा है और उसे समझा रहा है कि तुम तेज मत चलो और जो है इन सब का मजाक मत उड़ाओ।
आगे जो है पोइट कहता है द wind गॉड. अब देखिए wind गॉड क्या होता है, यानी कि पवन देवता, जिन्हें जो है हम पवन देवता भी कहते हैं। तो पोइट कहते हैं कि हवा के जो देवता हैं, विनोज। विनोज मीन्स क्या होता है, सेपरेट ग्रेन फ्रॉम हस्क। आपने देखा होगा कई बार जो है खेतों में लोग जो है क्या करते हैं कि दाने को जो है भूसे से अलग करने के लिए उसे जो है फटकते हैं, ठीक है, छाज लेकर उसे फटकते हैं और इस तरह से ग्रेन को जो है <clears throat> हस्क से अलग कर देते हैं। तो पोइट कहता है कि उन्हीं की तरह, उन्हीं की, उन विनोवर्स की तरह जो है गॉड wind भी जो है क्या करते हैं, वो जो है wind ऑफ गॉड जो है क्या करते हैं, वो भी जो है लोगों को और कमजोर चीजों को जो है विनो करते हैं, यानी कि उन्हें जो है हिला देते हैं, अच्छी तरह से फटक देते हैं। एंड क्रशेज देम ऑल, और उन सबको क्रश कर देते हैं, यानी कि उनको जो है अच्छे से हिला देते हैं और फटक देते हैं। He won't do what you tell him, कि वो जो है वैसा नहीं करेंगे जो तुम कहोगे उन्हें करने के लिए, यानी कि अगर तुम गॉड ऑफ wind को ये कहोगे कि ऐसा ना करें तो वो बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। तो पोइट क्या कहता है आगे, सो इसीलिए कि गॉड ऑफ wind तो हमारा कहना मानने नहीं वाले, तो चलो कुछ हम ही जो है कदम उठाते हैं। तो पोइट जो है हम सबसे क्या कहते हैं, सो इसीलिए कम आओ, लेट्स बिल्ड स्ट्रॉन्ग होम्स, कि हम जो है पवन देवता तो जो है रुकने नहीं वाले, इसलिए हम ही जो है स्ट्रॉन्ग होम्स बनाते हैं, यानी कि अपने घरों को मजबूत बनाते हैं। Let us joint the doors firmly, हम लोग जो है चलो आओ दरवाजों को फर्मली, फर्मली यानी कि मजबूती से, स्ट्रांगली, टाइटली, उनको जो है हम जोड़ लें, अपने दरवाजों को मजबूती से जोड़ लें ताकि तेज हवा चलने से हमारे दरवाजे टूटे ना। Practice to firm the body, अब जो है क्या करें, अपनी बॉडीज को भी जो है फर्म यानी कि मजबूत, स्ट्रांग बनाने के लिए प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस का मतलब है, अब देखिए बॉडी को मजबूत कैसे बनाते हैं, एक्सरसाइज करके। सो पोइट कहना चाहता है we should take exercise to firm the body, अपनी बॉडी को यानी कि हमें जो है फिजिकली स्ट्रांग हो जाना चाहिए। Make the heart steadfast, steadfast means है ड्यूटीफुली फर्म, कि हम अपने जो है हार्ट को भी जो है मजबूत बनाएं, उसको भी मजबूत रखें ताकि वो मुश्किलों के आने पर या तेज हवा चलने पर टूटे ना। Do this.
पोइट हमसे कहते हैं कि ऐसा तुम करो and the wind will be friends with us, कि अगर हम जो है अपने आप को मजबूत बना लेंगे फिजिकली, इमोशनली और अपने घरों को भी मजबूत कर लेंगे तो wind जो है फिर हमें दुश्मन नहीं लगेगी। Wind जो है will be friends with us, वो हमारी जो है साथी बन जाएगी। The wind blows out weak fire. अब इसका एग्जाम्पल देने के लिए कि कैसे जो है जो wind जब हम जो है कमजोर थे तो हमारी दुश्मन थी और कैसे जब हम स्ट्रांग हो गए हैं तो हमारी फ्रेंड बन गई है, तो उसका एग्जाम्पल देने के लिए पोइट कहते हैं the wind blows out weak fires, कि जो wind होती है, हवा होती है, blows out, blow out means होता है बुझा देना, एक्सटिंग्विश कर देना। तो पोइट कहते हैं कि wind जो है वीक फायर्स को, यानी कि कमजोर अगर आग कहीं पर जली हुई है तो हवा चलते ही जो है वो बुझ जाती है। इसी तरह से जो है तेज हवा के चलने से कमजोर बनी हुई चीजें जो है वो टूट जाती हैं। He makes strong fires roar and flourish. Flourish means होता है ग्रो, ग्रो करना, बढ़ जा, बढ़ना। तो पोइट हमें समझाते हैं कि ही, ही यानी कि द गॉड ऑफ wind, पवन देवता यानी कि wind, वो जो है स्ट्रॉन्ग फायर्स को बुझाते नहीं है, उनको जो है रोर यानी कि और ज्यादा जो है उनको पावरफुल बना देते हैं। रोर मीन्स वैसे तो होता है दहाड़ना, लेकिन यहाँ पर है कि उन्हें और ज्यादा जो है पावरफुल बना देते हैं और उन्हें फ्लरिश यानी कि ग्रो करने में जो है हेल्प करते हैं। यानी कि मजबूत जो लोग होते हैं उनका जो है नेचर जो है साथ देता है। मुश्किलें जो है, मुश्किलों से जो है जब मजबूत लोग टकराते हैं तो और भी ज्यादा जो है मजबूत हो जाते हैं। लेकिन जब कोई पर्सन कमजोर होता है तो वो जो है wind यानी कि यहाँ पर wind जो है वो मुश्किलों को सिंबलाइज कर रही है इस पोएम में। तो जब मुश्किलें आती हैं तो जो वीक लोग होते हैं वो बड़ी जल्दी ही घबरा जाते हैं और टूट जाते हैं, लेकिन जो स्ट्रांग लोग होते हैं वो उन मुश्किलों से जो है सामना करके अपनी पर्सनैलिटी में और निखार ले आते हैं और वो जो है ग्रो करते हैं। His friendship is good. Poet कहता है कि wind की जो फ्रेंडशिप है वो बहुत अच्छी है। We praise him every day. हम जो है उन्हें हर दिन जो है, प्रेज मीन्स होता है तारीफ करना, तो हम हर दिन जो है उनकी तारीफ करते हैं। सो आई होप कि आपको ये पोएम समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स। उसके बाद जो है हम लिटरेरी डिवाइसेस जो है डिस्कस करेंगे। यहाँ पर पोइट ने जो है तीन लिटरेरी डिवाइसेस का मेनली यूज किया है। पर्सोनिफिकेशन, पर्सोनिफिकेशन जब जो है humanly qualities are given to inanimated ideas, to inanimated things. तो जब जो है ह्यूमनली क्वालिटीज जो है ऐसी चीजों के साथ जोड़ दी जाती हैं जो ह्यूमन बीइंग्स नहीं है, तो कौन सी डिवाइस यूज होती है? पर्सोनिफिकेशन। हिंदी में आप जो है इसे मानवीकरण के नाम से भी जानते हो। मानवीकरण यानी कि मानव की तरह ट्रीट करना।
ये देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो है पोइट wind को कहता है you tore the pages of the books, कि तुमने जो है बुक्स के पेजेस को तोड़ दिया है, फाड़ दिया है। तो इस तरह से जो है अब wind जो है एक ह्यूमन बीइंग की तरह जो है बुक्स को फाड़ते हुए जो है दिखाया गया है कि तुमने जो है बुक को फाड़ दिया है। अब बुक को जो है हवा नहीं फाड़ सकती, कौन फाड़ सकता है? ह्यूमन बीइंग। तो यहाँ पर जो है wind को इस तरह से जो है दिखाया गया है जैसे कि वो एक ह्यूमन बीइंग है। फिर नेक्स्ट लाइन में देखिए यू ब्रॉट रेन अगेन, जैसे कोई ह्यूमन बीइंग किसी सामान को ले आता है उसी तरह से यहाँ पर wind को भी कहा गया है कि तुम बारिश को ले आए हो। यू आर वेरी क्लेवर, अब क्लेवर होना जो है वो ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी है और पोकिंग फन यानी कि मजाक उड़ाना भी ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी है, लेकिन यहाँ पर ये दोनों ही क्वालिटीज जो है wind के लिए यूज हुई हैं। तो इसीलिए जो है इन तीन लाइंस में क्या है, पर्सोनिफिकेशन डिवाइस यूज की है पोइट ने। सो, आगे चलते हैं, देखिए इस वाले जो है एंडिंग जो है स्टेंजा में देखिए यहाँ पर भी पोइट ने पर्सोनिफिकेशन को यूज किया है। उसने कहा है यू मेक्स स्ट्रॉन्ग फायर्स, तो यहाँ पर जो है मेक वर्ड यूज किया है जैसे कि ह्यूमन बीइंग के साथ किया जाता है। फिर ही इज फ्रेंडशिप, अब फ्रेंडशिप होती है ह्यूमन बीइंग्स की, तो इस तरह से यहाँ पर भी पर्सोनिफिकेशन डिवाइस को यूज किया है। उसके बाद जो है सेकंड डिवाइस है एनाफोरा। एनाफोरा जो है क्या होता है, अ वर्ड और ग्रुप ऑफ वर्ड इज रिपीटेड। जब जो है किसी वर्ड को या ग्रुप ऑफ वर्ड्स को जो है रिपीट किया जाता है किसी लाइन की स्टार्टिंग में या जो है कहीं पर, तो वहां पर एनाफोरा डिवाइस होती है। इस वाली पोयम में एनाफोरा का जो है एग्जाम्पल देखिए स्टार्टिंग में जो है आया है। देखिए स्टार्टिंग में जो है सेकंड, थर्ड और फोर्थ लाइन में पोइट ने जो है डोंट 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 इस तरह से जो है तीनों ही लाइन की स्टार्टिंग जो है सेम वर्ड से की है। तो यहाँ पर कौन सी डिवाइस है, एनाफोरा। तो उसके बाद जो है बार बार ये देखिए ये वाली जो लाइन्स है यहाँ पर क्लम, क्रम्बलिंग वर्ड का यूज हुआ है। Crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafter, crumbling wood, crumbling bodies, crumbling lives, crumbling hearts. तो क्रम्बलिंग वर्ड बार बार यूज हो रहा है, तो यहाँ पर भी एनाफोरा डिवाइस है। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो डिवाइस यूज की है पोइट ने, दैट इज सिंबोलिज्म। सिंबोलिज्म को उसने पूरी पोएम में यूज किया है। इस पोएम में जो है wind किसके लिए सिंबल है, किसके लिए उसने इसे सिंबल बनाया है, adversities and challenges in life. Adversities क्या होती हैं, मुश्किलें, हमारी लाइफ में आने वाली जो मुश्किलें होती हैं उन्हें हम एडवर्सिटीज कहते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने जो है पोइट ने wind को जो है हमारी लाइफ में आने वाली मुश्किलों के लिए और चैलेंजेस के लिए सिंबल बनाया है। तो इस तरह से wind में सिंबोलिज्म का यूज है। उसके बाद जो है जब पोएम के एंड में पोइट ने जो है वीक फायर और स्ट्रॉन्ग फायर का एग्जाम्पल दिया है, तो यहाँ पर पोइट कहना चाहते हैं कि वीक फायर जो है वो किसका सिंबल है, पीपल विद नो करेज, ऐसे लोगों का जो है सिंबल है जिन लोगों में हिम्मत नहीं है, साहस नहीं है। और स्ट्रॉन्ग फायर जो है ऐसे लोगों का सिंबल है पीपल विद स्ट्रॉन्ग विल, जिनकी विल पावर, जिनकी जो है दृढ़ निश्चय जो है कि जो शक्ति है, डिटर्मिनेशन पावर जो है वो बहुत स्ट्रांग होती है, जो कुछ जो है, अ, मुश्किलें आने पर घबराते नहीं है बल्कि उनका सामना करते हैं। उसके बाद जो है स्टूडेंट्स हम राइम स्कीम की बात करेंगे। देखिए राइम स्कीम इस पोएम में नहीं है क्योंकि ये एक मॉडर्न पोएम है और इसमें जो है राइम स्कीम नहीं है, तो ये पोएम जो है फ्री वर्स में लिखी गई है। इसमें नो राइम स्कीम यानी कि किसी भी राइम स्कीम का यूज नहीं किया गया है। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद जो है स्टूडेंट्स मैं आपको जो है इस पोएम का जो है थीम भी बताना चाहूंगी क्योंकि थीम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। थीम से हमें पता चलता है कि पोइट ने जो है इस पोएम में किस चीज के बारे में बात की है। So let us read the theme. इसके थीम को समझ लीजिए। थ्रू दिस पोएम, कि इस पोएम के through the poet wants to show, poet जो है हमें दिखाना चाहता है the great power of the wind. वो हमें ये दिखाना चाहता है पोइट की जो है, अ, जो wind होती है वो कितनी पावरफुल होती है। Wind can be a destroyer, wind जो है वो डिस्ट्रॉयर भी हो सकती है यानी कि सब कुछ तहस नहस भी कर सकती है, as well as a creator, और क्रिएटर भी हो सकती है यानी कि किसी भी जो है नई चीज को क्रिएट भी कर सकती है। The weak people don't have the stamina to bear it, कि जो वीक लोग होते हैं उनके अंदर स्टेमिना नहीं होता, इतनी शक्ति नहीं होती कि वो इसको सहन कर सकें। वाइल, जबकि the strong people face it, strong जो लोग होते हैं वो उसको फेस करते हैं, and become even more stronger, और उसको फेस करने के बाद वो और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। Wind is the symbol of the adversities of life. इस पोएम में wind जो है वो हमारी लाइफ में जो एडवर्सिटीज आती हैं, जो मुश्किलें आती हैं, उसका सिंबल है। Weak people easily break down, कि जब हमारी लाइफ में मुश्किलें आती हैं जो वीक लोग होते हैं वो इजीली ब्रेक डाउन, अपना संतुलन खो देते हैं। वाइल द स्ट्रॉन्ग पर्सन्स, जबकि जो स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं फेस द चैलेंजेस, वो चैलेंजेस को फेस करते हैं, एंड कम आउट विक्टोरियस, और एंड में जो है वो विजेता बनते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, अब हम जो है इस पोएम के मैसेज को डिस्कस कर लेते हैं। मैसेज देखिए, मैसेज यानी कि पोइट जो है इस पोएम के थ्रू हमें क्या संदेश देना चाहता है, क्या कहना चाहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। So let's discuss it. The poet wants to give the message, कि पोइट हमें मैसेज देना चाहता है कि We should develop mental toughness, कि हमें मेंटली स्ट्रांग होना चाहिए, टफ होना चाहिए, एंड फिजिकली स्ट्रेंथ, और हमारी फिजिकली स्ट्रेंथ भी जो है होनी चाहिए, फिजिकली हमें स्ट्रांग होना चाहिए to face the challenges of life, ताकि हम अपनी लाइफ के चैलेंजेस को फेस कर सकें। इफ यू आर वीक, अगर आप कमजोर होंगे, you won't be able to face the difficulties, तो आप जो है मुश्किलों का सामना इजीली नहीं कर पाएंगे। एंड इजीली ब्रेक डाउन, और बहुत जल्दी हिम्मत हार देंगे, लाइक अ क्रम्बलिंग स्ट्रक्चर, जैसे कि एक जो है टूटा फूटा ढहने वाला कोई भी स्ट्रक्चर होता है जो बस टूट कर गिरने ही वाला होता है, तो उसकी तरह आप बिखर जाएंगे। So we should be strong, इसलिए हमें स्ट्रांग होना चाहिए, एंड डिटरमिन्ड, और दृढ़ निश्चय वाला होना चाहिए, to change the challenges into good friends, ताकि हमारी लाइफ में जो भी चैलेंजेस आए तो हम उनको चेंज कर सकें और उनको जो है अपना गुड फ्रेंड्स बना सकें, यानी कि अपनी लाइफ में आने वाले चैलेंजेस को फेस करने की हम हिम्मत रखें और जो है उन पर विजय हासिल करें। Okay students, I hope that the poem is clear to you, its theme and message is clear to you. Literary devices भी आपको समझ में आई होंगी, जो difficult words थे उनके भी मीनिंग अच्छे से समझ में आए होंगे स्टूडेंट। अगर आपको पोएम पसंद आई है तो आप जो है लाइक बटन जरूर प्रेस करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें, और अगर आपको जो है एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी है तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। Okay students, thank you.